उत्तर प्रदीस की पुलिस हमेशा अपने बरताओं के चलते चर्चाओं में रहते हैं लिकिन यूपी पुलिस के एक मानेवे चहरा मतुरा में देखने को मिला है मतुरा रेलवे जंक्शन पर एक महिला प्रसव पिडा से तडप रही थी और उसका पती मदद के लिए लोगों से गोहार लगा रहा था वहां मौजुद लोग बस तमासा बीन बन कर खड़े थे पर किसी ने भी उनकी मदद नहीं की तबी S.O. हाथरस सीटी सोनु कुमार की नजर महिला पर पड़ी सोनु कुमार ने बिना वक्द गवाय महिला को उठाया और अस्पतार लेकर पहुचे जहां महिला ने एक बच्चे को जन्म दिया है जानकारी के अनुसार S.O. हाथरस सीटी सोनु कुमार इलाबाद कोट में तारिक करके शुकरवार को मथुरा रिले जंक्चन पर उत्रे तबी उनकी नजर एक महिला पर पड़ी जो बुरी तर दर्द से तडप रही थी S.O. हाथरस ने तूरंट 102-108 नंबर जो एंबुलेंस के लिए अधिकृत है उन पर फोन लगाया पर किसी कारण एंबुलेंस नहीं मिल सकी सोनु कुमार समय ना गवात हुए तूरंट एक कार से महिला को लेकर अस्पताल पहुँचे वहाँ पहुचने के बाद भी मुश्किले कम नहीं हुई त्यूकि अस्पताल में स्ट्रेचर उपलब नहीं था इसके बाद उन्होंने महिला को गोद में उठाकर जिला महिला चिकिसाले पहुचाया जहें महिला ने बच्चे को जन्म दिया एस ओ हात्रस सिटी सोनुकुमार की ये दरिया दिली वाकई तारीफ काबिल है ऐसा करके उन्होंने सचमुच माना ताकि मिशाल पेस किये ये SS News को अभी सस्क्राइब करिए और इस बैल आइकन को जरूर दबाईए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकिशन आपको सबसे पहले मिले